Hello friends, this is S P Singh and welcome to Smarter EveryDay. प्यारे दोस्तों, बीएड 2022-23 को टारगेट करते हुए according to Kanpur university BEd exam को लेकर के कुछ महत्वपूर्ण जानकारी आपको देने वाले हैं, कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स पर बात करने वाले हैं, आपके कंफ्यूजन को दूर करेंगे। हम कुछ ऐसे पॉइंट्स पर बात करेंगे जो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट हैं। जैसे सबसे पहला पॉइंट मैंने इस पर कल बताया भी था आपको, आपके एग्जाम फॉर्म को लेकर के बात करेंगे। आपका जो एग्जाम फॉर्म है उसकी फिलअप करने की लास्ट डेट क्या है और जो उसकी फीस डेट है वो लास्ट डेट क्या है फीस सबमिट करने की। अगर ये छूट जाता है तो आपका एग्जाम नहीं हो पाएगा। दूसरा पॉइंट हमारा रहेगा आपके एग्जाम मोड को लेकर के सबसे अधिक पूछा जाने वाला क्वेश्चन कॉल मैसेज के थ्रू एंड ऑन यूट्यूब सबसे ज़्यादा क्वेश्चन यही पूछा जाता है, एग्जाम मोड क्या रहने वाला है, इस पर बात करेंगे और और विद फैक्ट बात करेंगे। आपके नोट्स को लेकर के बात करेंगे कि एमसीक्यूज बेस्ड कंटेंट अगर पढ़ना है तो कहाँ से पढ़ें, सब्जेक्टिव पढ़ें तो कैसे पढ़ें। फोर्थ वन पॉइंट हमारा रहेगा मिड टर्म एग्जाम को लेकर के। आपका जो मिड टर्म एग्जाम है वो कब से स्टार्ट हो रहा है, किस कॉलेज में, एंड uh, उसका मोड क्या रहने वाला है, कॉलेज वाले जो है वो अपना एग्जाम किस बेस पे करा रहे हैं, ऑब्जेक्टिव करा रहे हैं या सब्जेक्टिव करा रहे हैं, ठीक है, मिड टर्म एग्जाम। तो ये चार पॉइंट्स हमारे रहेंगे, इसके ऊपर हम बात करेंगे। आइए पहला पॉइंट हम लेते हैं हमारा एग्जाम फॉर्म को लेकर के। तो मैंने कल आपको बताया भी था कि एक ये यूनिवर्सिटी की तरफ से नोटिस जारी हुआ है जिसमें ये बताया गया है 20 मई को नोटिस आया था और इसके इसको मैंने कल भी आपको बता दिया था, लेकिन एक बार आपको रिमाइंड करा देते हैं। इसमें लिखा हुआ था कि एनईपी 2020 के अंतर्गत सम सेमेस्टर की परीक्षाओं में सम्मिलित होने वाले जो भी छात्र छात्राएं हैं उनके ऑनलाइन फॉर्म सबमिशन और परीक्षा शुल्क जमा कराने के संबंध में है ये, जिसमें ये बताया गया है कि सम सेमेस्टर की परीक्षाओं में सम्मिलित होने वाले जितने भी संस्थागत, भूतपूर्व और बैक पेपर के छात्र हैं वो सम सेमेस्टर की परीक्षाएं जैसे उनकी संपन्न होनी है। तो ये जो अपना इनका जो ये सबमिशन डेट है, ऑनलाइन फॉर्म सबमिशन और परीक्षा फीस जमा करने की लास्ट डेट 31 मई निर्धारित की गई है। 31 मई के बाद आपका फॉर्म सबमिट नहीं किया जाएगा, आपकी फीस सबमिट नहीं होगी और आगे आपका जो भी सेमेस्टर है, फोर्थ है या सेकंड है, उसमें आप बैठ नहीं पाएंगे। तो 31 मई लास्ट डेट इन्होंने दे दी है। इसका मतलब है इस डेट के बाद आपका जल्दी ही 15 दिन के अंदर पंद्रह दिन के अंदर आपका डेट शीट भी आने के पूरे चांसेस हैं। यानी कि यहाँ से ये लग रहा है कि अब एग्जाम आपका जून लास्ट वीक में ऑलमोस्ट ले ही लिया जाएगा, है ना। पॉसिबिलिटी बढ़ गई है कि जून लास्ट वीक में 20 जून के बाद किसी भी डेट से आपका एग्जाम शुरू हो सकता है। ये हमारा एक पॉइंट खत्म हुआ। दूसरा पॉइंट हमारा है एग्जाम मोड को लेकर के। अगर हम बात करें एग्जाम मोड को, सबसे ज़्यादा सबसे ज़्यादा से ज़्यादा पूछा जाने वाला क्वेश्चन कि सर एग्जाम ऑब्जेक्टिव होगा या सब्जेक्टिव होगा। मैंने हर बार हर स्टूडेंट्स को यही बताया है कि आपका जो एग्जाम है वह क्या रहेगा डियर फ्रेंड, 90% आपका एग्जाम हमने क्या कहा है कि एमसीक्यूज बेस्ड ही रहेगा। एंड हमारी कुछ प्रोफेसर से बात हो रही थी कॉलेजेस में जो हैं, मतलब मैं बहुत ज़्यादा ज़्यादा कनेक्ट करने की कोशिश करता हूँ जो डिग्री कॉलेज के प्रोफेसर्स हैं, ताकि जहाँ से जितनी ज़्यादा ज़्यादा इन्फॉर्मेशन हो सके वो हम कलेक्ट कर सकें और आप तक पहुँचा सकें। उनसे बात हुई तो वो यही कह रहे हैं कि हमारे यहाँ जो इजी नोट्स हैं, जो मॉडल पेपर वगैरह हैं, वो सब्जेक्टिव बेस्ड कंटेंट आया था, लेकिन उसको हम लोगों ने रिटर्न कर दिया है, वापस कर दिया है, ठीक है। और ये कहा है कि हमको प्रॉपर एमसीक्यूज बेस्ड कंटेंट चाहिए स्टूडेंट्स के लिए, ठीक है। तो इसका मतलब है अगर कॉलेजेस ऐसा भी कर रहे हैं, उनको सब्जेक्टिव बेस्ड कंटेंट नहीं चाहिए और एमसीक्यूज के लिए उन्होंने कहा है, तो कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा पॉसिबिलिटी बढ़ जाती है, 90% से भी ज़्यादा पॉसिबिलिटी बढ़ जाती है कि एग्जाम आपका एमसीक्यूज ही होना है, एग्जाम आपका ऑब्जेक्टिव बेस्ड ही होना है, ठीक है। तो ये बात मान के चलिए कि 90% से भी ऊपर हम कह सकते हैं कि एग्जाम आपका एमसीक्यूज ही होगा। बार बार ये क्वेश्चन बार बार आप पूछते हैं, प्लीज इसको इतना क्वेश्चन ये ना पुटअप करें, बस ये मान के चलिए एग्जाम आपका एमसीक्यूज ही होगा। बस मौके पे अगर यूनिवर्सिटी अपना फैसला नहीं बदलती है या कुछ नया कोई नया नियम लागू नहीं होता है, ठीक है, क्योंकि बहुत सारी परिस्थितियां ऐसी हो जाती हैं कि मौके पर अपना डिसीजन चेंज करना पड़ता है। अभी जो है आप अपने दिमाग में यही रखिए कि एग्जाम आपका एमसीक्यूज होगा, ठीक है। और एमसीक्यूज में अच्छा करने के लिए सब्जेक्टिव तो पढ़ना पड़ेगा। ये नहीं कहना कि एमसीक्यूज होगा तो आप एमसीक्यूज ही पढ़ें, एमसीक्यूज में अच्छा करने के लिए सब्जेक्टिव कंटेंट तो आपको पढ़ना होगा। दो बातें हमारी क्लियर होती हैं। तीसरा पॉइंट हमारा आता है डिफरेंट नोट्स को लेकर के कि अगर हम जैसे सब्जेक्टिव कंटेंट पढ़ना चाह रहे हैं, सॉरी ऑब्जेक्टिव पढ़ना चाह रहे हैं, मार्केट में कंटेंट नहीं है, तो हमारा जो कंटेंट है वो हम क्या करते हैं, आप फिर वही बात पूछते हैं सर आपका कंटेंट ऑब्जेक्टिव है कि सब्जेक्टिव है। हमारा जो कंटेंट है वो सब्जेक्टिव है। क्या हमारा कंटेंट, मैं आपको अभी सारी पीडीएफ दिखा दूंगा मेरी कैसी कंटेंट रहता है। हमारा कंटेंट सब्जेक्टिव है, हमारा कंटेंट ऑब्जेक्टिव है, ठीक है, फुल सब्जेक्टिव है, फुल ऑब्जेक्टिव है। और फोर्थ सेमेस्टर की अगर मैं बात करूं, फुल वन लीनियर है, एक लाइन में 3 से 4 क्वेश्चन आपके क्लियर होते हैं। और जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर हैं वो भी हमने उसके साथ लगा दिए हैं, तो ये कंटेंट हमारा अवेलेबल है। अगर हम सेकंड सेमेस्टर की बात करें तो उसमें स्टूडेंट्स को हम अपना कंटेंट तो दे ही रहे हैं, जो हमारा अपना कंटेंट होता है वो तो हम दे ही रहे हैं। मार्केट में जो प्रॉपर तरीके से एमसीक्यूज कंटेंट आया है वह भी हम स्टूडेंट्स को प्रोवाइड करा रहे हैं, उसका अलग से चार्ज कोई नहीं है। आप हमारे नोट्स लेने के लिए जो फीस पे करते हैं उसी में हम आपको अपना कंटेंट देते हैं, प्लस जो मार्केट में एमसीक्यूज बेस्ड कंटेंट है वो भी हम आपको दे रहे हैं। मैं आपको एक बार दिखा देता हूँ, थोड़ा टाइम लेकर के हम आपको हम अब आपको अपना पूरा कंटेंट दिखा देते हैं अगर आप लेना चाहते हैं। मान लीजिए पेपर वन से आप ले रहे हैं, पेपर वन का फुल सब्जेक्टिव कंटेंट आपको मिलता है, पूरा फुल सब्जेक्टिव कंटेंट आपको मिलता है, ठीक है, चारों पेपर का इस तरीके से है। देखिए फुल सब्जेक्टिव कंटेंट है। फिर हम चैप्टर वाइज ऑब्जेक्टिव कंटेंट आपको प्रोवाइड कराते हैं। फिर ये chapter wise objective content proper तरीके से, जिसमें जो क्वेश्चन राइट है उसमें टिक कर दिया गया है एंड उसको डिफरेंट कलर से उसको हाईलाइट कर दिया गया है ताकि स्टूडेंट्स को पढ़ने में दिक्कत ना आए। मैंने आपको ऑब्जेक्टिव दिखा दिया, सब्जेक्टिव दिखा दिया। अब ये वन लीनियर है। इस तरीके से हमारे वन लीनियर होते हैं। चिंतन को मीमांसा भी कहते हैं। मीमांसा का अर्थ क्या होता है, शाविद्या या मुक्ति का अर्थ क्या होता है, उपनिषद का अर्थ क्या होता है, मुक्ति का अर्थ क्या होता है, है ना। ये वन लीनियर है। इसको पढ़ने के बाद ये जो हमारा कंटेंट है वन लीनियर, इसको पढ़ने के बाद आपको कोई भी एमसीक्यूज क्वेश्चंस पढ़ने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। एक एक लाइन में चार चार क्वेश्चंस हमने कंप्लीट किए हुए हैं। इस तरीके से ये भी हमने चैप्टर वाइज तैयार किया है। इन्हीं इस इन्हीं इसी कंटेंट को तैयार करने में थोड़ा टाइम लग रहा है पेड स्टूडेंट्स के लिए, इसीलिए क्लासेस कम हो पा रही हैं यूट्यूब पर। तो इस तरीके से कंटेंट हम आपको तीन तरीके के कंटेंट हो गया। अब चौथा हम बता रहे थे प्रीवियस ईयर, दो पेपर आपके पूरे पूरे प्रीवियस ईयर के मैच करते हैं सेम टू सेम, वो भी हमने पूरा विद आंसर करेक्ट करके आ, उसमें टिक लगा करके स्टूडेंट्स को फॉरवर्ड कर रहे हैं। तो चार प्रकार का कंटेंट हम आपको प्रोवाइड कराते हैं, ठीक है। मान लीजिए आप सेकंड सेमेस्टर में हैं तो ये सेकंड सेमेस्टर का पेपर आपका थ्री सबका कॉमन सब्जेक्ट है, ठीक है। इसमें फुल आपका ये सब्जेक्टिव बेस्ड कंटेंट है और फिर चैप्टर वाइज आपको एमसीक्यूज बेस्ड कंटेंट जो हमारा अपना कंटेंट हम तैयार करते हैं वो आपको मिलता है। और डियर फ्रेंड, हमारा कंटेंट लेने के बाद आपको मार्केट ना जाना पड़े, उसके लिए जो मार्केट में प्रॉपर तरीके से एमसीक्यूज बेस्ड कंटेंट है वो भी हम आंसर टिक करके आप तक पहुंचा रहे हैं, ताकि आपके अंदर ये ना रह जाए कि हमने सर का कंटेंट ले लिया, हमें अब मार्केट में जो प्रॉपर एमसीक्यूज आए हैं वो भी पढ़ने चाहिए, वो भी लेने चाहिए। बिल्कुल नहीं, पैसा खराब नहीं करना है। अगर आपने हमारे नोट्स ले लिए हैं, हमारा कंटेंट ले लिया है, तो जो कुछ मार्केट में एमसीक्यूज बेस्ड आएगा वो भी हम पीडीएफ फॉर्म में बहुत अच्छे तरीके से उसको वेल प्रिपेयर्ड करके आप तक पहुंचाएंगे, ठीक है। तो इस तरीके से फुल कंटेंट मिलता है हमारे, हमसे कनेक्ट होने के बाद, पेड फॉर्म में हमसे कनेक्ट होने के बाद आपको बाहर से कुछ भी नहीं खरीदना, बाहर से कुछ भी नहीं पढ़ना, एनफ कंटेंट हम आपको प्रोवाइड कराते हैं। नंबर नोट कर लीजिए, nine six two eight one eight two six four nine, nine six two eight one eight two six four nine. बहुत बड़ी संख्या में स्टूडेंट्स हमारे साथ जुड़ चुका है, आप भी जुड़ सकते हैं इस नंबर पर व्हाट्सएप मैसेज करके नोट्स की इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं। बीएड सेकंड सेमेस्टर में हम आपको, हमें जो आप मैसेज करें उसमें अपने टीचिंग सब्जेक्ट भी लिखें। हम आपको इंग्लिश का कंटेंट नहीं देंगे, हम आपको जूलॉजी का कंटेंट नहीं देंगे, हम आपको बॉटनी का कंटेंट नहीं देंगे एंड होम साइंस नहीं देंगे। इतने सब्जेक्ट छोड़ करके हमने सारे ही टीचिंग सब्जेक्ट क्लियर कर लिए हैं, वो आपको प्रोवाइड कराया जा रहा है। मैथ्स हो, फिजिकल साइंस हो, आपका चाहे वो बायोलॉजिकल साइंस हो, ठीक है, ये सारे सब्जेक्ट आपको मिलेंगे। तो ये तो मैंने आपको अपने नोट्स के बारे में बता दिया कि हमारे नोट्स आपके लिए कितने यूजफुल हैं। अब हम बात करते हैं मिड टर्म एग्जाम को लेकर के। ये कॉलेजेस की तरफ से मिड टर्म को लेकर के स्टूडेंट्स को फॉरवर्ड की जा रही है इन्फॉर्मेशन। कुछ कॉलेजेस में जो मिड टर्म एग्जाम है, कुछ कॉलेजेस में ऑब्जेक्टिव लिया जा रहा है और कुछ कॉलेजेस में जो जो है सब्जेक्टिव बेस लिया जा रहा है। तो दोनों ही तरीके से एग्ज़ाम लिया जा रहा है। क्या समझा कुछ। और जो ये आपका मिड टर्म एग्जाम है ये कल से ही शुरू है आपका। कुछ कॉलेजेस में कल से शुरू है, कुछ के लिए थोड़ा टाइम लगा लग रहा है, और कुछ कॉलेजेस में ऑब्जेक्टिव हो रहा है, कुछ में सब्जेक्टिव हो रहा है। और स्टूडेंट्स को बताया जा रहा है बीएड फोर्थ सेमेस्टर की छात्राओं को सूचित किया जाता है कि दिनांक 24 मई से 27 मई तक आपकी मिड टर्म ऑनलाइन परीक्षाएं कराई जाएंगी, जिसके मार्क्स यूनिवर्सिटी भेजे जाएंगे। इसका विवरण इस प्रकार है। और ये जो बच्चे ने हमें भेजा है इनके यहाँ ये एग्ज़ाम एमसीक्यूज बेस्ड हो रहा है। तो हम यही कहना चाहेंगे कि आप जो अपनी तैयारी करें वो आपकी सब्जेक्टिव भी होनी चाहिए और ऑब्जेक्टिव भी होनी चाहिए। आप अपना ऑब्जेक्टिव भी पढ़िए, सब्जेक्टिव भी पढ़िए, ठीक है, बहुविकल्पी। और ये जो भी जो ये आपका न्यूज़ पेपर की जो कटिंग्स थी इनमें तो यही दिया गया है कि एग्ज़ाम आपका एमसीक्यूज बेस्ड होगा, ठीक है। और बाकी चीज़ें धीरे धीरे क्लियर हो जाएंगी, आप लोग इतना परेशान ना हुआ करें, ठीक है। तो आई होप कि जो इन्फॉर्मेशन मैंने आप तक पहुंचाई आपको बहुत हेल्प करेगी। आपको अपनी तैयारी के लिए भटकना नहीं पड़ेगा, सारा कुछ एक जगह लेने के लिए हमें कांटेक्ट करें, हमसे संपर्क करें, ठीक है। एंड जो नंबर है हमारा 9628182649, इस नंबर पर व्हाट्सएप मैसेज करके नोट्स की इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं। Thank you so much, मिलते हैं बहुत जल्दी नेक्स्ट क्लास में।